मेरे शाब मेरे मेरे शाब मेरे शाब किसाब रे खनशाम तुम तो प्रेम के अवतार हो संकटों में घे रहा और तुम तो के बनारों और आप का दर्शल हमें कि हाथ में मुर्ली तुम्हार गल फूलों का हार हो आप का दर्शल हमें हर जनम में बार बार वो आएगा आएगा बिलकुल नया भाव है मैं गाना चाहूँगा कलकता के हमारे सुनील गुपता जी सोनों के द्वारा सोनों जी के द्वारा निर्मित रचित बाबा की गरपास बड़ा सुन्दर बजन आएगा मैं चाहूँगा जितने भगत बैटे हैं अपने हाथों में मोबाईल लेके बैटे हैं या तनवेता के साथ में प्रभु के दरवार में गाने के लिए बैठे हैं एक शब्द यात रखेना पूरे भजन में एक शब्द आएगा गोम गोम के सामरी आ जाने क्या क्या एक बाद आवाज आने चाहिए एक बाद दोर से क्या आवाद मुझे दो क्यों ओकात से जादा मुझे दो क्यों ओकात से जादा बिन मांगे मिल जाए सा वरियाद और किसने मेरी कुटिया में किसने मेरी कुटिया में महलों के सुख बरसाए और जो जो मानता है कि सब को सावरा ही जानता है सावरा ही जानता रहेगा एक वर अपने दोनों हाथ खोल गे किरतन वाला फिर से एक वर माहूल बनके दिरा मिलके दिरा यह एक आदशी वाला यारस वाला फिर से माहूल दिरा एक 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 दो तीर यह चाँ आहो नहाँ आहाँ आहाँ मुझे तो क्यों ओकाद से जाता बिन मांगे मिल जाए किसने मेरी महलों में किसने मेरी कुपिया में महलों के सुख बरसाए बोलिये बोलिये सावर्या जाने हो सावर्या जाले देखे एक एक कथन मैंने कहीं पे पड़ा रविंदर नाथ टैगोर ची का बहुत अच्छा कथन था इतना अच्छा स्लोगन मुझे आद भी याद है कि मुर्ख तुम भी हो मुर्ख तुम भी हो मुर्ख मैं भी हो मुर्ख मैं भी हो मुझे अपनी मुर्खता का ग्यान है एक बढ़र बज़े क्योंकि जो भाव घाने जा रहा है शायद आप सब लोगों की यही बात हो मिलगे अपने अंदर के सारे मैं गुण अव गुण पहचानो मुझे में हैं कितनी कमिया ये अच्छी तर से जानो फिर कैसे परिवार मेरा ये फिर कैसे परिवार मेरा इज़त की रोटी खाए सावर या जान, सावर या जान सच बताना कौन-कौन चाता है दुनिया में कुछ मिले या ना मिले लेकिन बाबा इज़त की रोटी मिलते रहे दो वक्त की कौन-कौन चाता है एक बाद ने दोनों हाथ खोलके ने-दोनों बिलकुष सीदे से आहाथ खोल के ने-दोन, टू, ट्री क्या बाद क्या बाद वो सामले सरकार की आहाँ आईए गया शायद आपने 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 आपके परिवार की भी यह बात हो सुनिएगा अपने पूरे परिवार की और से मिलके कहना बाबा सीक यह गर्ग्रहस्ती की चिंता यह भरे भारी भारी यह गर्ग्रहस्ती की चिंता और कहाँ से आया कैसे आया कहाँ से आया कैसे आया मेनी संच रखायen लोग केते हैं कि नसी जैसा फार ना तो तो किया में कभी बढ़ा गया ना कभी बढ़ा जासेगा अपने परिवार्ट कोई वेटिकी शाथी होती है कोई प्रिकार की विवस्ता नहीं है लेकिन अन्त समय में आपि पता ने कैसे कैसे रूप बनांगे हर नर्षी के घर में हर सुदावा के घर में को साथ मिलकि बढ़नाप इस समय नहीं लेना। सकते जीवन में कभी आते हैं जाते हैं जब भूई में उपर गम्रके बातल शाचते हैं जब भूई में तो कोई न कोई छच्चिरी लेकरे एक बार उस नेली छच्चिर बारी के तरह दो हाथ हो तालिया मत बदा ना ना तालिया मत बदा कोई न कोई छच्चिरी लेकर साथ खड़ा हो जाए कोई न कोई छच्चिरी लेकर साथ खड़ा हो जाए जिस दिसे में अपने मालिक से आता जोड़ा जिस दिसे में अपने मालिक से आता जोड़ा बस कर्म करू मैं अपना बागी सब इस पे चोड़ा इसे कैसे मेरी चवली सोनो इस बदर के आता जोड़ा जिस दिसे में अपने मालिक से आता जोड़ा बस कर्म करू मैं अपना बागी सब इस से पे चोड़ा बस कर्म करू मैं अपना बागी सब से पे चोड़ा कि कैसे मेरी चवन्नी सोनो कैसे मेरी चवन्नी सोनू रुपिये में चल जाए कैसे मेरी चवन्नी सोनू रुपिये में चल जाए हो मैं तो जन्नों से तेरा दिवाना हूँ मैं तो जन्नों से तेरा दिवाना हूँ तेरी किर्पा से मैं अनजाना हूँ कि तेरे छोटे से दिवाने की मेरे शाँ मेरे शाँ तेरे छोटे से दिवाने की बात रहे तेरे कि मेरा साविरा हमेशा हो मेरा साविरा दोनों हाथ खोल के बोल दो एक बार कि मेरे सिर पे सदा तेरा हो मेरे सिर पे सदा तेरा हाथ रहे मेरा साविरा हमेशा मेरे साविरा साथ रहे मेरा साविरा हमेशा मेरे साथ रहे अक्षण आप यान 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 यान